नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे UGC =NET/JRF 2018 के एग्जाम के विषय में। एग्जाम किस प्रकार होगा, कब से फॉर्म भरे जाएंगे, कब इसकी एग्जाम होगी, किस प्रकार से होगी, कब एडमिट कार्ड जारी होंगे, कब इसका परिणाम आएगा, इस वीडियो में हम पूरी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जब भी मैं नया कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, UGC =NET/JRF December 2018 exam में हुआ सबसे बड़ा बदलाव, अब की बार परीक्षा होगी ऑनलाइन। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं कि दिसंबर 2018 का UGC =NET/JRF का जो एग्जाम होगा वो पहली बार ऑनलाइन आयोजित किया जाएगा। तो आप विस्तार से बात करते हैं, एग्जाम का जो प्रकार है वो ऑनलाइन होगा। एग्जाम की जो डेट है वो 9 से लेकर 23 दिसंबर के बीच आपकी एग्जाम आयोजित की जाएगी। साथ ही बात करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की, तो आपके एग्जाम फॉर्म हैं वो 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर रात्रि 12 बजे तक आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। साथ ही बात करते हैं एडमिट कार्ड की, तो 19 नवंबर 2018 को आपके एडमिट कार्ड हैं वो जारी कर दिए जाएंगे। साथ ही बात कर लेते हैं इसके परिणाम की, तो UGC =NET/JRF का जो परिणाम है वो 10 जनवरी 2019 को जारी कर दिया जाएगा। साथ ही बात कर लेते हैं पेपर की, तो इसमें दो पेपर होंगे। पहले पेपर के अंदर 50 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर का पेपर होगा और इसमें 1 घंटे का समय होगा। बात करते हैं पेपर सेकंड की, तो इसमें 100 क्वेश्चन आएंगे, 200 मार्क्स का पेपर होगा और 2 घंटे का इसमें समय होगा। साथ ही बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की, तो दोस्तों यूजीसी ने जनरल के लिए एक हज़ार रुपये फीस रखी है, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए पाँच सौ रुपये फीस रखी है, एससी एसटी और विकलांग के लिए ढाई सौ रुपये फीस रखी है। दोस्तों ये था यूजीसी की तरफ से सबसे बड़ा अपडेट जो आपके लिए जानना बेहद जरूरी था। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के वीडियो और प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय भारत।